दोस्तों इस ट्रेक्टर में हमने 12 वोल्ट 775 मोटर लगाई है और यह ट्रेक्टर काफी पावरफुल बना है और अगर आप इस वीडियो को एंड तक जूर देखेंगे तो आप भी किसी भी सिंपल ट्रेक्टर को घर पर ही कनवर्ट कर सकते हैं आज सी ट्रेक्टर में तो वी 250 रुपीज का मार्किट में से मिला है और इसमें पहले कोई भी इंस्टॉल मोटर नहीं है और इसे हम आज मोटर लगा कर एक रिमोट कंट्रोल ट्रेक्टर बनाएंगे और दोस्तों आप देख सकते हैं कि टायर के लुक भी काफी अच्छी है और इसके नीचे वाली साइड काफी स्पेस है यहां पर हम मोटर लगाएंगे तो हमारे पास है यह 12 वोल्ट की 775 मोटर और इसके आगे जो हमने गेर लगाया है वो हमें मार्किट में से 40 रुपीस का मिला है जो की मैंने पहले वी वीडियो बनाई हुए आप उसमें भी देख सकते हैं और यह जो रोड है यह वी हमें 50 रुपीस की मिली है और यह वाला गेर हमें 50 रुपीस का मिला है यह मैंने चंडिकर 35 से रिजिंदर इलेक्ट्रोनिक की छौप से पचेस की हैं और इसका मैंने पहले वी रिवियू दिया था आप वो वीडियो देख सकते हैं और अब हम शुरू करते हैं ट्रैक आपके साथ यहां पर होल बड़े कर सकते हैं और आपर देख सकते हैं ऐसी हम इस गेर को यहां पर लगाएंगे और उसके बाद हम मोटर को यहां पर देखते हैं कि कहां पर फिट करें जहां पर हमारी मोटर अच्छे से इसके साथ connected रहे तो यहां पर भी यह मोटर हम fit कर सकते हैं लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि आगे वाली साइड उपर वाली साइड कर देते हैं क्योंकि नीचे अगर हम फिर मिट्टी में चलाएंगे तो मोटर में बहुत ज़्यादा जो धुर मिट्टी है वो जाती रहेगी और मोटर हमारी ज़ल्दी खराब होगी और फिर हम पानी में भी चला सकते हैं इस ट्रेक्टर को अगर हम मोटर को उपर वाली साइड लगाएंगे तो चलिए अब हम इसके उपर वाली साइडे को होल कर लेते हैं जहां से हम मोटर को नीचे वाली रोड के साथ कनेक्ट कर देंगे तो दोस्तों आप वीडियो को एंड तक जूर देखें आप यह असा ट्रैक्टर अपने घर पर बना सकते हैं को तो अब हम यहाँ से कट करेंगे मोटर की शेप में तो उसके लिए मैंने दो चाकूं को गर्म करकर यहाँ पे इसको काट लिया है कि प्रदोस्तों इससे कट करने के लिए आप थोड़ी सी महंत करनी पढ़ेगी और हमने यह होल करने के के बाद आप देख सेते हैं यहां पर हम इस मोटर को लगाएंगे और जो हमारी एक गरारी है वो हमारे मोटर वाले गेर के साथ अच्छे से कनेक्टर होनी चाहिए तभी हमारा ट्रैक्टर अच्छे से वर्क करेगा तो दोस्तों अब हम हम इस मोटर के साइड में एमसी लगा देंगे और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे हमारी मोटर यहां पर अच्छे से फिक्स हो चुकी है और यह बिल्कुल भी हिल नहीं रही तो अब हमारे गेर अच्छे से यहां पर वर्क करेंगे दोस्तों यह हमारे पास टायर हैं तो चलिए अब हम इसे चला कर देखते हैं आप देख सकते हैं कि हमारा ट्रेक्टर अच्छे से यहां पर रन कर रहा है लेकिन जो दो होल दिए गए हैं दोनों और पर जो कि हमारे टायर के स्लिप को रोकने के लिए हैं और हमने टायर में भी एक छोटा सा होल कर लिया है जहां पर हम ये मेक लगा रहे हैं इससे हमारा जो टायर है वो बिलकुल भी स्लिप नहीं करेगा शाफ्ट के उपर जलिए दोस्तों ने पहले भी बनाई हुई आप चैनल पर देख सकते हैं तो दोस्तों हमारे पास है यह टैन वोल्ट के लीथियम वाली बैंटरी जिससे के साथ हमें से पहले यहां पर चला कर देखेंगे तो दोस्तों हमारा यह ट्रैटर नहीं चल रहा क्योंकि जो हमारी ग्राडी जब ज्या और यह जाल स्पीड में जाल स्पीड पर चलाना तक अजान आगे च्छे लोड़ करका देखेंगे कि यह स्ट्रॉल्ड को पूल कर पाएगा या नहीं और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें दोस्तो आप हम इस ट्रॉली को मिट्टी के साथ बरेंगे लेकिन उस्से पहले हम इस ट्रैक्ट ٹे की ओपर यहाँ पर शतरी लगा लेते हैं तो आप हम इस ट्रॉली के अंदर भर देंगे मिट्टी तो मिट्टी बने के बाद आप देख सकते हैं हमारा ट्रेक्टर इस ट्रॉली को असानी से खीच रहा है तो दोस्तों अब हम इस ट्रेक्टर के पीछे थोड़ी सी बड़ी ट्रॉली डाल कर देखते हैं कि उस ट्रॉली इसे को फुली लोड कर दिया है और अब हमारा ट्रैक्टर हो इसे खीच・ नहीं पा रहा क्यूद कि हम आरा आगे से बहुत ही ज्यादा हलका है तो हमें लगाना पड़ेगा से हम्ने इसके ड्रेक्टर के आगे बाधि साइड वेट लगा रहा है और हमारा ट्रैक्टर काफी कि दोस्तों अब हम इसमें लगाते हैं है अधिर इफो Noah क dove रख दी और उसके इस त्रयक्तिंगे अब आ कौरा अग्पर Roman Re wal travel करने को सब्सक्राइब